दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel competition news में। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, यूनिवर्सिटी जगत की हर खबर आपके अपने चैनल Competition News के माध्यम से आप लोगों को दी जाती है। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं बहुत बड़ी खबर के विषय में। तो अगर आप भी किसी भी यूनिवर्सिटी की किसी भी कक्षा में पढ़ते हैं तो आप लोगों के लिए दोस्तों ये खबर काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि सरकार ने बिल्कुल अभी अभी यूनिवर्सिटी के सभी छात्रों के लिए एक नोटिस जारी किया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, तो वो नोटिस को हम बिल्कुल दोस्तों देखने वाले हैं। ऑफिशियल न्यूज़ है दोस्तों, तो वीडियो को पूरी देखिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आप लोगों को हर अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं 29 जुलाई 2020 और यहाँ पे दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो यहाँ पे जो नोटिस है दोस्तों उसके विषय में। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अनलॉक थ्री की गाइडलाइंस जारी कर दी गई हैं, जिसमें ये बताया गया है क्या-क्या चीज़ें खुलेंगी और क्या-क्या चीज़ें दोस्तों बंद रहेंगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो साइलेंट फीचर है न्यू गाइडलाइन के वो क्या कहते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं restriction on movement of individual during night has been removed, यानी कि नाइट कर्फ्यू को दोस्तों हटा लिया गया है। योगा इंस्टीट्यूशन और जिम दोस्तों 5 अगस्त से खुल जाएंगे। और दोस्तों जो मेन बात है जो हमारे काम की है वो इस वाले पॉइंट में दे रखा है। यहाँ पे आप लोग दोस्तों देख सकते हैं ये वाला पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। After extensive consultation with state and UTs it has been decided that school, colleges and coaching institution will remain close till August thirty first twenty twenty, यानी कि दोस्तों विभिन्न राज्यों और जो यूनियन टेरिटरी है उनसे बात करने के बाद ये डिसाइड किया गया है कि जो स्कूल और कॉलेजेस हैं और जो कोचिंग इंस्टीट्यूशन है उन्हें 31 अगस्त तक दोस्तों बंद किया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को बिल्कुल ऑफिशियल यहाँ पे नोटिस दिखा रहा हूँ, जो गाइडलाइन है उसे यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से दोस्तों जारी कर दिया गया है। यानी कि दोस्तों ये हम कह सकते हैं कि अब अगस्त में यूनिवर्सिटी के जितने भी छात्र हैं उनके पेपर नहीं होने वाले हैं। और जैसा कि दोस्तों सुबह की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि जो महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय की जो परीक्षाएं हैं वो 27 अगस्त से दोस्तों प्रस्ताव एक बनाया गया था कि 27 अगस्त से परीक्षाएं हो सकती हैं। ऐसे ही दोस्तों उत्तर प्रदेश की जितनी भी यूनिवर्सिटियाँ हैं उन्होंने अपना एक टेंटेटिव टाइम टेबल दोस्तों जारी किया गया था। तो अब दोस्तों उसमें बदलाव करना पड़ेगा। आप लोग मुझे बताइएगा क्या आप लोगों के भी पेपर अगस्त में थे, और अगस्त में दोस्तों अगर आप लोगों के पेपर हैं तो वो अब नहीं होंगे, क्योंकि जो गाइडलाइन है अनलॉक थ्री की वो आ चुकी है। उसके अकॉर्डिंग जितने भी छात्र हैं दोस्तों उन्हें अब स्कूल कॉलेजेस नहीं जाना होगा 31 अगस्त तक। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।